हलो एवरीबन मैं कोसलंदर कुमार स्वागत है आपका इस चैनल में जिसका नाम है मैस भाई कोसलंदर सर आज हम लोग पढ़ेंगे 12th के मैस का चैप्टर रेट मेजर इसका लेक्चर 7 होगा यदि आप पहली बार चैनल से जुड़े हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए च रेट मेजर से जेए 2020 में जो 3 सेप्टमबर को एकजाम गवा था इवनिंग सिप्ट में उसमें कौन सा सवाल पूछा गया जेए 2020 तीन सेप्टमबर इवनिंग सिप्ट चैप्टर है रेट मेजर और इसका रेटिंग हमने दिया है इजी यानि डूएवल यह आपको NCRT कंसे पर आधारित है कोई विद्यारती अगर सिर्फ NCRT ही पढ़के गया है तो इस प्रोब्लम को बहुत असानी से बना सकता है इस टाइप का सवाल NCRT में भरा पड़ा है डेटा चेंज कर करके तो आएए देखते हैं क्वेस्टन क्या है क्वेस्टन कहता है if the surface area of a cube is increasing at a rate of 36.6 cm2 per second then the rate of change of its volume when the length of a side of cube is 10 cm सवाल क्या कह रहा है भी आपको समझ में नहीं आया होगा जब इसको तोड़ के बताएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा एक cube है यह variable cube है यानि age बदल रहा होगा तो इस परकार से हम एक cube बणा लेते हैं चलिए यही हमारा cube है और इसके age को हम x माल लेते हैं यह हमारा cube हो गया आपका यह हमारा cube हो गया आप देखिए यह हमारा age हो गया इस age को हम माल लेते हैं x तो सवाल में क्या कह रहा था सवाल में कह रहा था कि surface area of a cube is increasing surface area को अगर हम x मानते हैं x को कहते हैं surface area तो x बराबर होना चाहिए 6 x square यदि इसका one side है x तो surface area बराबर होगा 6 x side का square सवाल कह रहा है कि surface area is increasing increase करता है तो हम लोग positive मिलेते हैं तो surface area के increase करने के rate को हम लोग क्या लिख सकते हैं ds by dt ये दिया हुआ है surface area के change करने का rate दिया हुआ है कितना 3.6 cm square per second यानि ds by dt है 3.6 और s बराबर हमारे पास क्या है 6 x square इसको differentiate कर दीजिए time के respect में तो ds by dt बराबर होगा 6 और x square का होगा 2x into dxy dt यहां से हम dxy dt निकाल लेते हैं तो dxy dt बराबर क्या हो जाएगा देखिए dxy dt बराबर होगा dsy dt जिसका value है 3.6 divided by 6.12x ये हमको dxy dt होगे सवाल कह रहा है find the rate of change of volume volume के change करने का rate हम से पूछ रहा है अगर हम 20 से लिखते हैं volume तो पूछा जा रहा है कि dv by dt बराबर क्या होगा जब क्यूब का side हो जाए जब cube का side हो जाए 10 cm यानि x का value जब 10 cm हो जाए तब ऐसे स्थिती में dv by dt क्या होगा तो volume बराबर होता क्या है cube का volume होता है side का cube यानि x cube तो dv by dt बराबर होगा x cube का derivative 3x square into dx by dt अब हमको value रख देना 3 और x का value हो गया 10 यानि 10 का square hundred और dx by dt हो गया 3.6 upon 12 into x मतलब 10 इस 10 में से 0 हटा दीजे तो हो गया 3 into 10 और इसको 36 कर दीजे तो नीचे में हो जाएगा 10 तो 12,3,36 यानि 3,3,9 volume है तो क्या हो जाएगा cubic centimeter per second यानि 9 cubic centimeter per second इसका अंसर हो गया यानि option हो गया आपका A तो आप देख रहे हैं कि कैसा सवाल है आप previous videos को देख लिजिए previous videos को देख लिजिएगा तब आपको समझ में आ जाएगा कि ये एकदम NCRT level का problem है तो आपसे बिंती है request है कि आप channel को ज़्यादा से ज़्यादा share कीजिए video को like कीजिए अपने भी subscribe कीजिए दोस्तों से भी subscribe कीजिए और इसी परकार से वीडियो देखते रहे है बेल आइकन जरूर प्रेस कर दिजिए ताकि आपको सभी सुचना मिलता रहे Thank you all the best जय हिंद जय भारत बंदे मात्रम